हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो हम बात करने वाले हैं सी डेटा टाइप्स, यानी कि सी डेटा टाइप्स क्या होता है, what is this C data types, यानी कि बेसिक जैसे कि सी प्रोग्राम में कैसे यूज होता है, इसके बारे में हम C token, C identifier, C keywords, C constants and C C operators के बारे में हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर लें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप देखेंगे कि सी डेटा टाइप्स होता क्या है, सी डेटा टाइप्स क्या होता है उसके बारे में हम थोड़ा जानकारी लेते हैं। उसके बाद ये कितने टाइप के होते हैं वो हम देखते हैं। उसके बाद इसमें क्या क्या आता है वो चीज़ आप यहाँ पर कंफर्म कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखिए, पहले आप देखेंगे जैसे कि आपके सामने है, आपके सामने सी डेटा टाइप, जैसे कि हमने इसको कर्सर को काफ़ी मूवमेंट यानी कि इसको साइज को इंक्रीज कर दिया है। जैसे कि a data types in C programming is a set of values. यहाँ पर जैसे कि हम थोड़ा सी डेटा टाइप्स के बारे में थोड़ा इमेज निकाल दें जिससे कि आपको क्लियर हो सके, ठीक है। सी डेटा टाइप्स, यहाँ पर C data types in C और जैसे इमेजेस, तो यहाँ पर आपको करंटली समझ में आएगा। देखिएगा जैसे कि सी डेटा टाइप से क्या होता है, तो यहाँ पर आप देखेंगे पहले से, ठीक है। इसमें आपको मैं कंफर्म करवा दूंगा कि किस प्रकार से सी डेटा टाइप होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, जैसे कि हम इसको समझने वाले हैं तो आपको क्लियर समझ में आ सकता है। तो यहाँ पर जैसे कि यहाँ पर इस प्रकार से आप देखेंगे, आ, जैसे ये रहा। अब देखिए यहाँ ग्राफ के ग्राफ के माध्यम से आपको समझना है, ग्राफ के माध्यम से आप समझेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा। देखिएगा जैसे सी डेटा टाइप से क्या आता है, पहले होता है सी डेटा टाइप। यहाँ पर सॉरी ये थोड़ा मूवमेंट आ हो जाती है। यहाँ पर देखिए C data types, C data types का यहाँ पर आप देख सकते हैं Primary data type, यानी कि Primary data type होता है। इसके बाद इसका ड्राइव डेटा टाइप होता है और यूजर डिफाइंड डेटा टाइप होता है। इसके अंदर एक वॉइड होता है, यानी कि प्राइमरी के अंदर एक वॉइड होता है, वॉइड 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 फंक्शन होता है, इंटीग्रल्स इंटीग्रल्स और फ्लोटिंग पॉइंट, यानी कि फ्लोटिंग पॉइंट होता है। और इसके बाद यहाँ पर आप देखिए, अब इधर आते हैं, जैसे हम यहाँ तक अभी आ चुके हैं। इसके अंदर क्या क्या आता है वो हम इसमें कंफर्म करते हैं। पहले प्राइमरी क्लियर कर देते हैं, उसके बाद आगे देखते हैं। इसके बाद इंटीजर, यहाँ पर एक इंटीजर वैल्यू, इंटीजर वैल्यू को मतलब समझते हैं जैसे कि दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, पंद्रह, सोलह, लेकिन हाँ जैसे कि वो टू से डिवाइड होना चाहिए, वो ही इंटीजर वैल्यू होती है, ठीक है। तो यहाँ पर देखेंगे करेक्टर, करेक्टर वैल्यू जैसे कि करेक्टर तो करेक्टर ही होता है, इस प्रकार से करेक्टर हो सकते हैं। और यहाँ पर साइंड और असाइंड, असाइंड साइंड में क्या आता है कि is short int और लॉन्ग इंट, यानी कि Short मतलब Short मतलब छोटा, छोटा इंट होगा और लॉन्ग इंट होगा। इसके बाद अनसाइंड में क्या होता है कि unsigned int, unsigned int, short int, unsigned long int. इसके बाद अब देखेंगे करेक्टर में, करेक्टर में क्या है कि करेक्टर में जैसे character signed character, assign character, float double, long double, ठीक है। अब देखिए आपको क्लियर हो गया हो तो आप कमेंट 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 सेक्शन में बता सकते हैं कि किस प्रकार से आपको क्लियर हो चुका है। तो यहाँ पर देखिए, जैसे कि हम बात करते हैं डिराइव्ड, यानी कि डिराइव्ड डेटा टाइप की, तो यहाँ पर इसमें एरे, फंक्शन, पॉइंटर होता है और यूजर डिफाइंड डेटा टाइप्स होता है, उसे बोलते हैं स्ट्रक्चर, यूनियन और एनम। तो यहाँ पर जैसे हम डेटा स्ट्रक्चर के बारे में, ठीक है, डेटा स्ट्रक्चर जैसे स्ट्रक्चर, यूनियन, एनम, ये आपको समझ में आ चुका होगा। इसके बाद यहाँ पर हम आते हैं इस पर, ठीक है, जैसे कि हमने क्या बोला कि सी लैंग्वेज फंडामेंटल। अब देखिएगा जैसे कि a data type in C, यानी C programming is set of values and determine to act those values, यानी कि जो सी प्रोग्रामिंग होता है उसका सेट ऑफ वैल्यू, यानी कि वैल्यू का एक सेट होता है। C provides various types of data types allowing the programmer to select appropriate type for the variable for set is value. समझ में आ रहा है? तो यहाँ पर देखिए, जैसे हम अब बात करते हैं, जैसे इसके बारे में थोड़ा इसकी डेफिनेशन यहाँ पर दी गई है। जैसे यहाँ पर देखिए, जैसे the data type in programming language is the collection of data with values having fixed meanings, meaning sorry characteristics, some of them are an integer, floating point, floating point character. It is usually programming language species and range values of given data type. तो इसमें समझ लेंगे, जैसे कि सी डेटा टाइप्स के बारे में हम बताने वाले हैं। तो यहाँ पर सी डेटा टाइप के बारे में आप देखेंगे कि इस प्रकार से कि क्या क्या होता है, जैसे identity, identity the type of variables when it declared, ठीक है, यह जो आइडेंटिटी टाइप ऑफ वेरिएबल, जो वेरिएबल के टाइप होते हैं जो कब मतलब डिक्लेयर हो सकते हैं, ठीक है। इसके बाद देखेंगे identity, identify the type of return value of function, यानी कि वो वैल्यू को कब रिटर्न करते हैं, ठीक है। और identify type of parameter expected by a function, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर जैसे कि ए एन एस आई, यानी कि ए एन एस आई के थ्रू, यानी कि तीन प्रकार के कितने प्रोवाइड उसने ए एन आई सी ने प्रोवाइड कितने किए, थ्री टीयर टाइप्स किया हुआ है। तो पहला कौन सा होता है, primary built in data type, इसमें void, void function, int, character, double and float. तो इंट, वॉइड और करेक्टर, डबल, इसको आपको माइंड में रखना है। और ड्राइव डेटा टाइप में देखेंगे कि ड्राइव डेटा, जैसे मैंने पहले आपको समझाया जो इमेजेस के थ्रू, उसमें आप देखेंगे कि derived data types, array of reference and pointers, इसके बारे में। तो user defined data type, structure, union and enum, जैसे मैंने कि एनमरेशन बोला था, जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं, जैसे कि ये देखिए एनम, ठीक है, एनम था इसी प्रकार से। अब हम देखते हैं आगे, अब इसमें प्राइमरी के जो Primary Data Type था उसमें डेटा टाइप में डेटा टाइप में क्या है कि जैसे कि वॉइड, int, Float का करेक्टर, Float, इसमें पूरा एक्सप्लेन किया गया है। अब देखिएगा यहाँ पर Primary Data Type में क्या होता है कि जैसे वॉइड, जैसे वॉइड में क्या आता है कि as the name of suggest, यानी कि जैसा कि वो सजेस्ट करता है, it hold no value and generally use for use for specifying the type of function और what it returns if the functions has a void function और its value the function will not return any any value. तो यहाँ पर आपको समझ में आ चुका वैल्यू जैसे वॉइड का क्या मतलब होता है। और अब आते हैं int पे, use the denote an integer type, यानी कि ये क्या डिनोट करता है कि ये ओनली इंटीजर टाइप की वैल्यू को डिनोट करता है। जैसे कि जैसे मैं आपको दिखाता हूँ कि यहाँ पर जैसे अब अगर आपको विश्वास नहीं हो रहा ना तो आप इंटीजर वैल्यू, ठीक है, सर्च करेंगे और ये देखिए इंटीजर वैल्यू कौन कौन सी होती है, जैसे आप हिंदी में सुन भी सकते हैं। आप देखिए जैसे यहाँ पर देखिए,
टेकटॉगेट के अनुसार एक पूर्णांक उच्चारण इन टू जे एक पूर्ण संख्या है भिन्नात्मक।
सॉरी इंग्लिश में करते हैं,
According to TechTarget, an integer, pronounced in 2j, is a whole number, not a fractional number, that can be positive, negative, or zero.
proceed
Examples of integers are minus 5, 1, 5, 8, 97, and 3043.
one five eight nine three,
Examples of numbers that are not integers are minus 1.43, 1 and 3 quarters, 3.14, 0.09, and 5643.1.
example of number of are not integer. देखिए अब आप इसे देखिए, जैसे इंटीजर वैल्यू आपने, मैंने आपको बताया कि इंटीजर वैल्यू क्या होती है, वो इंटीजर वैल्यू और वॉइड फंक्शन में क्या होता है, तो उसी प्रकार से जैसे हम what is the integer, तो पहले आप अगर आपको क्लियर नहीं है इंटीजर तो इंटीजर को क्लियर कर लो, क्योंकि इंटीजर आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्क है। अब देखिएगा जैसे क्या है कि an integer is whole number from the set of negative, non negative, positive and zero number, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए चाहे नेगेटिव हो, चाहे नॉन पॉजिटिव नेगेटिव हो, पॉजिटिव हो या जीरो हो, ठीक है, इतना आएगा उसके अंदर। अगर इसके अलावा कोई दूसरी वैल्यू पॉइंट में आती है वो डायरेक्ट Float में चली जाती है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर हम देखते हैं इसको, अब इसमें देखिए करेक्टर, करेक्टर में क्या है, डिनोट द करेक्टर टाइप, जैसे कि करेक्टर, जैसे कि करेक्टर, करेक्टर में क्या होता है और Float में, Float में आपको बता ही दिया। करेक्टर में क्या है, करेक्टर वैल्यू, जैसे कि what is यहाँ पर जैसे दिया गया है उसी प्रकार से यहाँ पर हम सर्च कर लेते हैं करेक्टर, क्या सर्च करेंगे, करेक्टर, सॉरी करेक्टर, यहाँ पर आप देखेंगे जैसे इसमें करेक्टर, करेक्टर में करेक्टर टाइप, Float, Float में use the denote of floating point type, int float use the denote of pointer type. इसके बाद जैसे यहाँ, यहाँ पर क्या था, जो प्राइमरी में थे वो यहाँ पर आ चुके हैं। इसके बाद है कि यहाँ पर देखिएगा जो सी नाइन्टी नाइन, ठीक है, जो सी नाइन्टी नाइन में थे, यहाँ पर देखिए three more data types have been added in C ninety nine, जैसे bool, complex, imaginary, declarations of primary data types with variables names. After taking suitable variables name, they need to be assigned with a data type. This is how the data, how the data types are used along with variables. अब यहाँ पर देखिए जैसे एग्जांपल में क्या दिया गया कि int में एज दे दिया, एज में मतलब एज तो कुछ भी हो सकती है, दो चार छः आठ वर्ष हो सकती है, यानी कि हंड्रेड ईयर से ज़्यादा नहीं हो सकता है, क्योंकि ह्यूमंस जो एजेस है only hundred year, correct. That means जैसे कि मतलब ये होता है कि अगर जो ह्यूमंस है वो हंड्रेड प्लस नहीं जी सकता है ज़्यादा, अब नहीं जी सकता, पहले जी सकता था, लेकिन करेक्टर वैल्यू, करेक्टर वैल्यू में लेटर, लेटर रहेगा। जैसे लेटर का मतलब क्या है कि जैसे यू एस, तो ये लेटर। Float में क्या है, हाइट विड्थ रह सकती है। हाइट विड्थ ज़्यादा कैसे रहती है कि one point two five metre, one point three six metre, तो हाइट मतलब हाइट ऐसा होता है, विड्थ ऐसा होता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे, आप देखिएगा पहले हमने देखा कि जो प्राइमरी में, अब है ड्राइव्ड। ड्राइव्ड में कौन कौन से आते हैं, जैसे हमने आपको पहले बताया था कि ड्राइव्ड एरे, रेफरेंस और पॉइंटर, ठीक है। तो एरे से क्या है कि array are sequence of data types having homogeneous values, they have adjacent memory locations to store values. अब रेफरेंस में क्या है कि function pointer allow referencing function with a particular signature, particular signature है रेफरेंस में। इसके बाद पॉइंटर, पॉइंटर में क्या है कि these powerful C features are used to access the memory and deal with their addresses, यानी कि जो भी एड्रेस हैं, जो भी एड्रेस हैं उनके, जैसे कि पावरफुल सी फीचर इतना पावरफुल है इसके फीचर्स, जैसे एक्सेस टू द मेमोरी, यानी कि मेमोरी को एक्सेस कर सकते हैं, and deal the their address, और इसके जो एड्रेस हैं उनको भी डील कर सकते हैं। अब देखिए user defined data types, user defined data types कौन कौन से होते हैं, तो यूजर डिफाइंड डेटा डिफाइंस होते हैं जो डिफाइंड यानी कि जो यूजर द्वारा डिफाइंड किए जाते हैं उसको कहते हैं यूजर डिफाइंड, ठीक है। तो हम यहाँ पर थोड़ा वैल्यूज बढ़ गई है कुछ, हाँ देखो, हाँ थोड़ा मैं ऐसा है इसको बड़ा कर दूंगा तो आपको क्लियर हो जाएगा। जैसे हमने यहाँ तक कर दिया, आप देखिए यहाँ पर स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर यूजर डिफाइंड में क्या क्या आता है कि C allow the type definition feature which allow programmer to define their identifier representing existing data type. ऐसे there are three such types, ठीक है। तो यहाँ पर structure it is package values, Their package values of variable different types under the same structure. जैसे कि यहाँ पर देखिए, जैसे C C C allow the type और definition feature which allow programmers to define their identifier representing an existing data type. There are three such types. तो यहाँ पर स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर में देखिए स्ट्रक्चर और यूनियन और एनम, यानी कि एनमरेशन, एनमरेशन कंप्लीट हो गया। तो स्ट्रक्चर में क्या है कि stage it is package और वेरिएबल डिफरेंट डेटा टाइप, जो भी डिफरेंट डेटा टाइप्स टाइप्स बोल सकते हैं under the same name. This is done to handle the data efficiency, यानी कि data efficiency here the struct keyword, यानी जो स्ट्रक्चर है, जो कीवर्ड है, यानी कि जैसे कि इंटीजर का इंट होता है, Float का Float तो Float ही रहता है, और जैसे कि करेक्टर का सी एच ए आर होता है यानी चार। उसके बाद keyword is to the define structure, जो कीवर्ड है, स्ट्रक्चर कीवर्ड है, वो डिफाइन करता है स्ट्रक्चर को, ठीक है। अब देखेंगे आगे यूनियन को देख लेंगे कि union these allow storing storing various data types in the same memory locations. Programmer can define a union with different members, but only a single member can contain value of our given time. अब देखिएगा जैसे कि हमने इसमें देखा जैसे कि यूनियन का क्या होना चाहिए, जैसे स्ट्रक्चर का तो स्ट्रक्ट हो गया, लेकिन यहाँ पर दिया नहीं गया, यूनियन का यूनियन होता है पूरा। अब देखिए यहाँ कि यहाँ पर एनम, एनम का क्या होता है कि एनमरेशन बोलते हैं इसको। जैसे देखिए एनमरेशन ये लिखा हुआ है यहाँ पर, enumeration is a special data type that consist of integral constants, each of them is assigned a specific name. Enum keyword is used to define the enumerate data type. तो यहाँ पर यहाँ पर दिया गया है। अब देखिएगा, अब इसका जो भी प्रोग्राम है, क्या करेंगे आप, प्रोग्राम को रन करने के लिए आप कौन सॉफ्टवेयर यूज करेंगे वो आप यहाँ पर देख लेंगे। तो देखिएगा यहाँ पर आपको एक पाईचार्म कम्युनिटी के नाम से एक सॉफ्टवेयर मिलेगा, जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं इस प्रकार से, जैसे कि यहाँ पर एक सर्किल कर रहा है, ब्लिंक कर रहा है, उसको आप देखेंगे कि पाईचार्म एप्लीकेशन को इस प्रकार से आप इसे ओपन कर लेंगे। हाँ देखिए पाईचार्म जैसे 2022 का वर्जन है, क्योंकि मैंने पिछले वर्ष इसको डाउनलोड किया था, तो अभी इसको अपडेट करना चाहते हैं तो इस प्रकार से कुछ ये स्टार्ट होता है। तो यहाँ पर जो भी प्रोग्राम्स हैं यहाँ पर आपको करना है। देखिएगा जैसे एडिट, जैसे नया आएंगे तो यहाँ पर न्यू करेंगे और इसको क्लिक और न्यू, और न्यू से आपको यहाँ न्यू और इंसर्ट कर देंगे और यहाँ पर जो भी नाम है वो यहाँ डाल देंगे और ये चीज़ जो भी है यहाँ पर आपको जो भी प्रोग्राम करना है वो यहाँ से कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर जो दिया गया है, यहाँ पर देखिए जैसे कि यहाँ पर सभी समझाए गए हैं क्या है कि इंक्लूड इंट मैन, एग्जाम्पल देख लीजिए पूरा, आपको क्लियर हो जाएगा।
कि इसमें क्या है। देखिए इंटा, जैसे कि पहले हमने बताया कि जैसे कि नेगेटिव हो या पॉजिटिव या नॉन नेगेटिव या फिर जीरो हो, लेकिन चलेगा। तो इसमें इंटीजर में आया ना तो चार हज़ार यानी कि four thousand positive integer data है। Float बी, Float देखिए Float में क्या है, पॉइंट वैल्यू, पॉइंट वैल्यू आ गई, जैसे Float डेटा टाइप ऐसे करेक्टर में सी में देखिए, जैसे जे मैंने बोला था A B C D U S मैंने बोला था पहले ही, वही आएगा। अब देखिए लॉन्ग डी, जैसे कि यहाँ पर जैसे ये कोई करेक्टर नहीं है, ये तो लगा रखा है इसमें पॉजिटिव इंटर डेटा टाइप, ठीक है। ये क्या है, माइनस, यानी कि निगेटिव, निगेटिव समझ में आ गया, निगेटिव लगा हुआ है साइन। और इन टाइप देखिएगा यहाँ पर निगेटिव लगा है लेकिन ये इंटीजर डेटा टाइप है। Short इंटीजर, एक Short इंटीजर क्या है वन थर्टी। अब देखिएगा जैसे short negative integer data type है ये। अब डबल में देखिए, डबल में क्या आएगी, इतनी बड़ी संख्या आएगी, ठीक है, यानी कि four one two three four five six seven nine eight zero था। अब Float जे में देखिए, Float जे में देखिए, Float में माइनस है, माइनस हो या प्लस, लेकिन ये Float डेटा टाइप रहेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। अब देखिए एग्जाम्पल, एग्जाम्पल के लिए हम एक प्रोग्राम लिखेंगे। पहले इंक्लूड स्टूडियो और लिमिट्स और int मैन, और यहाँ पर printf storage size of int is percent D और स्लैश एन, इसको पूरा करेंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे कि ये कॉपी तो नहीं होता है लेकिन कॉपी हम कर लेते हैं, कॉपी करने के नहीं। और इसके बाद देखिएगा इस प्रोग्राम को आप करेंगे तो यहाँ पर इस प्रकार से इसका आउटपुट आना चाहिए, ठीक है। स्टोरेज साइज फॉर इंट में अगर चार है और स्टोरेज फॉर करेक्टर वन होना चाहिए। तो आशा करता हूँ आपको सी डेटा टाइप्स जो भी क्लियर हो चुके होंगे, क्योंकि सी लैंग्वेज का हम डेटा टाइप्स को करवा दिया है। आई नेक्स्ट वीडियो में सी टोकन्स, आइडेंटिफायर, कीवर्ड और भी आगे वीडियो मिलने वाली है। तो आशा करता हूँ आपको वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा, तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय Bharat, take care, bye bye.